तो देखो, एक साउंड रिलेटेड एक वीडियो बनाते हैं आज, ठीक है? तो डिफरेंट एक केस आया है और ये बोर्ड है, अभी चल रहा है। बाकी इसमें सब कुछ ओके है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और इस बोर्ड में सिर्फ़ दो प्रॉब्लम है, लैन काम नहीं कर रहा है मतलब ये वाला लैन आईसी है और ये साउंड आईसी है। ये दोनों आईसी मतलब देखे तो अगर ऊपर से कोई देख के बोलेगा तो डायरेक्टली बोलेगा आईसी ख़राब है भाई। तो लैन पोर्ट काम नहीं कर रहा है। देखो अभी विंडोज़ ओपन है, विंडोज़ टेन डाला हुआ है और टेन से पहले यहाँ पर एक चीज़ देखो जो कि इम्पोर्टेंट है, ये मेरा कनेक्शन है वाईफाई का, राउटर का। तो देखो ये लैन पोर्ट में भी लाइन ब्लिंक, लाइट ब्लिंक नहीं कर रहा है। तो लाइट अगर ब्लिंक नहीं करेगा तो लैन पोर्ट काम नहीं करेगा। और अभी वीडियो जो है ध्यान से देखो क्योंकि आ, कुछ मैं समझा देता हूँ इस वीडियो में जो कि बिगिनर्स हो, मतलब थोड़ा बहुत काम आता है उनके लिए काम आ जाएगा, जिनको पता होता है उनको पता है। तो देखो ये लैन पोर्ट के बारे में हम बाद में डिस्कशन करेंगे या फिर नहीं करेंगे, क्योंकि आज साउंड को लेके थोड़ा सा डिस्कशन करेंगे। तो अभी मैंने ऑलरेडी विंडोज़ टेन ओपन करके रखा है, ये इस हार्ड डिस्क से चल रहा है, ठीक है, ये देखो इस हार्ड डिस्क से चल रहा है। तो इसका जो साउंड का इशू है, ये साउंड का जो स्पीकर है यहाँ पर देख सकते हो, स्पीकर मतलब ओके है अभी दिखा रहा है, पर वॉल्यूम पे यहाँ पर जब क्लिक करो तो विंडोज़ का एक डिफ़ॉल्ट साउंड होता है, टैंक टैंक करके आवाज़ होता है, वो नहीं हो रहा है। और वो हो नहीं रहा, ये मेरा पास अभी कोई बड़ा वाला स्पीकर नहीं है कि मैं दिखाऊं, पर ये जो हेडफोन है ये मैं बस यहाँ पर मोबाइल के पास ले लेके रखता हूँ, जहाँ पर एक आ, मतलब दोनों इसका माइक होता है हमारा फ़ोन में रिकॉर्डिंग के लिए, तो एक ऊपर में है एक नीचे में। तो मैं इसको बस यहाँ पास में रखता हूँ एकदम। और एक सेकंड, दोनों हाथ से तीनों हाथ लगेगा भाई, एक हाथ एक्स्ट्रा होता तो अच्छा होता। अभी मैं दिखा नहीं सकता, ठीक है। तो मैं अभी वॉल्यूम को ये लो हाई कर रहा हूँ, तो यहाँ पर ये दोनों हेडफोन एक साथ यहाँ पर माइक के पास रखता हूँ मेरा फ़ोन का, तो कोई भी साउंड नहीं है, ठीक है। तो ये दिखाने की ज़रूरत नहीं है, मैं बता रहा हूँ, इसको ऊपर डिपेंड करके आप देखो, क्योंकि हर वक्त कुछ चीज़ होता है दिखाना पॉसिबल नहीं होता। तो साउंड इसका काम नहीं कर रहा है। अभी हम बात करेंगे कि साउंड काम नहीं कर रहा है तो इसके पीछे मतलब कौन सा चीज़ ख़राब है, आईसी ख़राब है या फिर आईसी के पास कंपोनेंट अगर कुछ है वो ख़राब है, या फिर साउंड का पोर्ट ख़राब है, या फिर ड्राइवर प्रॉपर इंस्टॉल नहीं हुआ है, या फिर कुछ अलग इशू है।
तो इसके बारे में दो तीन चीज़ मैं स्टेप बाय स्टेप दिखा देता हूँ। अगर कभी भी तो ये कौन सा बोर्ड है बाहर में जाए, इसको लेके कोई मतलब नहीं है, क्योंकि कोई भी बोर्ड पे ये प्रॉब्लम आ सकता है, ठीक है। तो हमारा सब्जेक्ट है अभी साउंड अगर आपका motherboard में काम नहीं कर रहा है तो आप क्या करोगे? तो अगर आपने सॉफ्टवेयर पर्टिकुलर देख लिया है, सारा अप्लाई कर लिया है, जितना भी सपोर्टेड सॉफ्टवेयर है बोट का वेबसाइट पे जाके ओरिजिनल साउंड ड्राइवर लगाया, मतलब सॉफ्टवेयर वाला इशू नहीं है तो फिर ये वीडियो देखो। अगर सॉफ्टवेयर वाला इशू आपके साथ हो रहा है तो ये वीडियो देख के आपका कोई काम नहीं आएगा। तो हार्डवेयर रिलेटेड अगर कोई इशू है आपके पास तो ये वीडियो देख के काम बनेगा। तो अभी देखो, दो तरह का प्रॉब्लम आपको फेस होगा। एक प्रॉब्लम फेस होगा, ये देखो यहाँ पर फॉलो करो थोड़ा सा। तो ये देखो अभी साउंड का सिंबल क्या है, मतलब दिखा रहा है कि हमारा साउंड रेडी है, आईसी ख़राब नहीं है। और यहाँ पर अगर आप थोड़ा सा लो हाई करोगे तो आवाज़ होना चाहिए, अगर आउटपुट में आपने कुछ लगा के रखा हो स्पीकर या हेडफोन वगैरह। तो इस बोर्ड में ऐसा नहीं हो रहा है, आवाज़ साउंड नहीं आ रहा है। पर क्या है इस केस में, ये जो आईसी है ये इसका कोई हीटिंग नहीं है, हीटिंग इशू नहीं है। तो दोनों तरह का केस क्यों मिलेगा मैं बता रहा हूँ। हर वक्त ये नहीं है कि आईसी ख़राब है मतलब हीट होगा, ऐसा कोई लॉजिक नहीं है कि आईसी ख़राब है मतलब हीट नहीं होगा। आईसी सही है पर पर्टिकुलर किसी एक आ, मतलब सेक्शन इसका काम नहीं कर रहा है, इसका मतलब ये नहीं है कि आईसी शॉर्ट हो चुका है। आईसी ख़राब हो सकता है पर हीट नहीं होगा। और हर बार ये है कि आईसी हीट हो रहा है मतलब आईसी ही ख़राब है, ऐसा भी नहीं है। मतलब आईसी हीट हो रहा है मतलब आईसी ख़राब है ऐसा नहीं है, क्योंकि आईसी हीट होने के पीछे भी और ये जो सारा कंपोनेंट है, ये कैपेसिटर है, इस ये भी डिपेंड करता है। अगर इन सेक्शन में कोई भी एक कैपेसिटर आपका अगर शॉर्ट हो जाएगा, ये जो एसएमडी आप कैपेसिटर देख रहे हो, ये एसएमडी कैपेसिटर अगर एक भी शॉर्ट हुआ तो आपको क्या होगा, ये आईसी, ये साउंड आईसी है, ये एलसी का है, रियल टेक का ही है, तो मैं मॉडल बाद में दिखाता हूँ, ये आईसी हीट हो जाएगा। तब भी आपका, तब आपको क्या केस होगा मैं बताता हूँ। अगर शॉर्टिंग आए तो शॉर्टिंग आए तो अभी देखो मैं ये जो जैक है इसको मैं रिमूव करता हूँ। अगर कैपेसिटर शॉर्ट है या फिर आईसी ख़राब है तो आपको सिंबल इस तरह का ऐसे मिलेगा, क्रॉस, यहाँ पर साउंड में क्रॉस दिखेगा। ये देखो, ये साउंड में ऐसे जो क्रॉस दिख रहा है रेड कलर का, ये क्रॉस आपको दिख जाएगा। अगर क्रॉस दिखे तो बहुत सारा लोग मुझे टेलीग्राम करते हो, मेरा साउंड का इशू है, तीन चार बार आईसी चेंज कर दिया, हुआ नहीं है, मतलब कुछ भी जानते नहीं हो पर धनाधन आईसी चेंज कर देते हो। मतलब ये आईसी हर बोर्ड में मिल जाता है, मतलब ये वाला नहीं, साउंड का आईसी लगभग लगभग सारा बोर्ड में ही आसपास का ही होता है, एक दो नंबर अलग अलग हो जाता है। मतलब इस बोर्ड में देखे तो गीगाबाइट का ये जो बोर्ड अभी है, ये बोर्ड देखो G A H sixty eight M T S two. तो सिक्सटी वन का जितने भी सीरीज़ है, गीगाबाइट का सिक्सटी वन का जितने भी सीरीज़ है, सारा आईसी यहाँ पर लगभग लग जाएगा, ठीक है। तो अभी मैं एग्जाम्पल के हिसाब से एक बोर्ड ले लेता हूँ, कहीं पर से भी एक ये ये एक ऊपर से निकाला, ये देखो एक सिक्सटी वन का एस वन है, तो इसमें भी एक आईसी लगा है, सेम नंबर होगा। इसमें देखो ये दिख नहीं रहा है तो मैं बता देता हूँ। तो इसमें जो नंबर है आईसी का रियल टेक का है A L C double eight seven, तो ये भी आईसी इसमें लगेगा, सेम आईसी है मतलब। तो इसमें देखते हैं A L C double eight seven, तो इसमें भी सेम आईसी है। तो लगभग लगभग सारा आईसी का नंबर ही एक है। छोटा में जो आता है वो छोटा वाला बोर्ड से कलेक्ट करना पड़ेगा, छोटा आईसी जिस बोर्ड में है वो सारा सारा एक ही आता है, अगर रियल टेक का आईसी हो, होगा तो। तो देखो दो तरह का प्रॉब्लम आपको फेस होगा। एक तो अगर ऐसा सिंबल ऑलवेज रहे, आपने यहाँ पर जैक इंसर्ट कर रहे हो, बीच में जो सेंटर का जो हमारा लाइन इन होता है, जैक डाला, तो यहाँ पर एक नोटिफिकेशन आया है क्योंकि रियल टेक का फॉन्ट स्पीकर आउट, तो इसको ओके कर देते हैं और ओके करने के बाद इसको ओके करते हैं। तो अभी देखो साउंड का जो हमारा सिंबल है ये प्रॉपर आ चुका है, क्रॉस चिन्ह हट चुका है। तो अभी यहाँ पर साउंड नहीं हो रहा है, इस बोर्ड में डिफॉल्ट केस है, साउंड नहीं हो रहा है। तो आपके केस में अगर आईसी खराब हो या फिर आईसी के आसपास आईसी खराब हो या फिर आईसी के आसपास कोई कंपोनेंट खराब हो, तो यहाँ पर आप जैक इंसर्ट करने के बाद भी यहाँ पर क्रॉस जो सिंबल होता है, ये वाला क्रॉस, ये मैं हटा देता हूँ, ये जो क्रॉस आ गया अभी देखो, ये क्रॉस मतलब हटने वाला नहीं है, ये क्रॉस ऐसे ही रहेगा। आप जब भी जैक इंसर्ट करोगे तो ये क्रॉस नहीं हटेगा। अगर क्रॉस नहीं हटता है तो आपको कहीं पर भी ध्यान नहीं देना है। अगर क्रॉस नहीं हटे तो आप सीधा ये जो आईसी है, जो भी आईसी आपके बोर्ड में लगा होगा, आईसी को तुरंत रिप्लेस करें, आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। नंबर टू, अगर क्रॉस हट रहा है फिर भी साउंड नहीं आ रहा है तो इस केस में क्या है, आप ड्राइवर को ध्यान दे, ड्राइवर को देख ले। अगर ड्राइवर आपने प्रॉपर कर लिया, आपको नॉलेज है, पता है हाँ ड्राइवर से हो नहीं रहा है, साउंड ड्राइवर से हो नहीं रहा है, तो देखो ये जो पोर्ट होता है इसमें बहुत सल्फर या फिर रस्ट आते हैं, तो ये अंदर तो कॉपर का पाथ होता है, फिर भी कॉपर का पाथ ये प्रॉपर नहीं होता है, इसमें मिक्स होता है कुछ मटेरियल्स, जिसके वजह से इसके अंदर रास्ट आते हैं। तो रास्ट आने की वजह से आप एक काम कर सकते हो, फास्ट स्टेप क्या हो सकता है आपका, एक सेकेंड, ये कीबोर्ड मेरा थिनर जा जा के ख़राब हो जाएगा किस दिन। तो आप इसमें थिनर डालो अच्छे अच्छे से, और फिर एक हेडफोन का जैक लो, ऑफ बोर्ड में बार बार प्रेस करो, मतलब ऐसे ऐसे करो, बार बार अंदर डालो और बाहर निकालो। तो ये रस्ट क्लीन हो जाने के जाने के जाने से भी आपका बोर्ड का जो साउंड का इशू है ये सॉल्व हो सकता है। पर इस केस में मैंने डाला है थिनर, सॉल्व नहीं हो रहा है, और आईसी का भी हीटिंग कुछ नहीं है, मतलब आईसी नॉर्मली चल रहा है। तो अभी क्या इस केस में क्या कर सकते हैं हम, इसमें कई पर भी शॉर्ट नहीं है इस बोर्ड में। तो ये जो आईसी है हम एक बार चेंज करके देख सकते हैं, ठीक है, क्योंकि स्लॉट से प्रॉब्लम इसका नहीं आ रहा है। स्लॉट से अगर प्रॉब्लम आता तो थिनर डालने के बाद ये सॉल्व हो जाता, और ड्राइवर तो ऑलरेडी डाला हुआ है। तो देखो इस बोर्ड में ये जो आईसी है इसको हम रिप्लेस करके देख लेते हैं एक बार कि काम बनता है कि नहीं। अगर रिप्लेस करने से हो जाएगा तो ठीक है, अगर नहीं होता है तो ये जो स्लॉट है, ये जो साउंड का पोर्ट है, इसको ही बदल डालूंगा, ठीक है। तो अभी मैं नहीं बदलूंगा क्योंकि मुझे यहाँ पर कुछ सिग्नल मिल रहा है जो देख के लग रहा है कि साउंड आईसी सही है, ड्राइवर भी सही है। कहाँ गया जैक, फिर भी आउटपुट नहीं मिल रहा है हमें। ये देखो ये मैसेज दे रहा है, ये ओके कर दिया, अभी यहाँ पर आ चुका है। अभी मैं फिर से फाइनल एक बार मैं खुद देख लेता हूँ, क्योंकि इतना टाइम तो मैं देख रहा था, साउंड नहीं हो रहा था। अभी फिर से मैं कानों में डाला हेडफोन को, नहीं कुछ भी रिस्पॉन्स नहीं है, कुछ भी रिस्पॉन्स नहीं है। हेडफोन मैंने डाला है यार पे, तो इस केस में ये आईसी हिट नहीं हो रहा है, पर आईसी ख़राब है। ये आईसी हिट नहीं हो रहा है, ये भी मैं दिखा देता हूँ। ये देखो, ये थिनर डाल दिया, देखो कोई भी रिस्पॉन्स नहीं कर रहा है, मतलब ऑब्जर्व नहीं हो रहा है थोड़ा सा भी, मतलब आईसी का कोई भी हीटिंग नहीं है। और लगे हाथ इसका लैन आईसी ये भी हिट नहीं हो रहा है, मतलब दोनों आईसी में एक भी आईसी हिट नहीं हो रहा है। लैन पोर्ट भी काम नहीं कर रहा है, साउंड भी काम नहीं कर रहा है। तो लैन पोर्ट को छोड़ ही देते, वो बाद में देखते, पर साउंड आईसी भी हिट नहीं हो रहा है, पर साउंड नहीं हो रहा है। तो अभी क्या करना है, ये जो आईसी है इसको मैं रिप्लेस करूँगा। तो देखो सब कुछ आप सही से कर रहे हो, आप स्टेप बाय स्टेप कर रहे हो, तब जाके आप आईसी चेंज करो। पर आपको, आपने ड्राइवर ही डाला नहीं, motherboard का साउंड का कुछ कुछ रिक्वायर होता है। विंडोज़ सेवन में ज़्यादातर लगता है, टेन में ऑटोमेटिक जनरेट हो जाता है, पर विंडोज़ सेवन आपने डाल के रखा है, साउंड का ड्राइवर का रिक्वायर है, आपने डाला नहीं, कस्टमर का बोर्ड आया, आपने डायरेक्टली आईसी चेंज कर दिया। ऐसे मत करो, टाइम वेस्ट होगा आपका, ठीक है। तो मतलब प्रॉपर जानो कहाँ से हो रहा है, क्यों हो रहा है, और पोर्ट को पहले एक बार क्लीन करके देखो, आराम से आप ड्राइवर करो। डीआरपी मिलता है, ड्राइवर पर सोल्यूशन सेवनटीन एटीन ये मिलता है, कहीं पर भी टोरेंट से जाके डाउनलोड कर लो। ये लगभग सेवनटीन जी बी या फिर एटीन जी बी का होता है। तो लग ड्राइवर पैक अभी नाइनटीन आया है, वो लगभग थर्टी जी बी का है, तीस जी बी का होता है, ठीक है, तीस से बत्तीस जी बी का होता है। तो ये इंस्टॉल कर लो, अगर काम करते हो तो ये आपको लगेगा, ठीक है, क्योंकि आप जब कुछ बोर्ड आएगा काम करोगे तो ड्राइवर डाल डाल के चेक करके भी देना होता है। तो देखो इसका तो इस बोर्ड का तो गीगाबाइट का ऑफिशियल बायस मिल जाता है, मतलब ऑफिशियल साउंड ड्राइवर मिल जाता है, साउंड ड्राइवर आप डाउनलोड कर सकते हो, पर कुछ कुछ बोर्ड में ऑफिशियल नहीं मिलेगा आपको, इसलिए ड्राइवर पर सोल्यूशन आपको रखना पड़ेगा। तो देखो ये जो आईसी है, अभी मैं इस बोर्ड को शट डाउन कर देता हूँ, और ये जो आईसी है मैं इसको एक पुराना आईसी लगाऊंगा क्योंकि मेरे पास बहुत बोर्ड पड़ा है इसलिए, और नया ये आईसी का कलेक्शन मेरे पास है भी नहीं, क्योंकि ये केस बहुत कम आते हैं, और आते हैं तो पुराना बोर्ड से ही, इसका बोर्ड से ही काम बन जाता है। तो ये मैंने ऑफ कर दिया, शट डाउन कर दिया, पर फैन अभी भी चल रहा है। तो ये मैंने सारा ऑफ कर दिया, अभी सारा डिस्कनेक्ट कर दूंगा, और ये जो आईसी है इसको मैं एक बार रिप्लेस करूंगा, मतलब चेंज करूंगा। तो मैं रेडी कर लेता हूँ, थोड़ा सा पॉज कर देता हूँ, ठीक है। तो कैमरा को मैं थोड़ा सा घुमा देता हूँ, ठीक है। तो ये है आईसी, इसको हम रिमूव कर लेंगे।
तो मैं इसे रिमूव कर लेता हूँ, ठीक है, साथ में रहो। तो ये हो गया हमारा आईसी, मैंने रिमूव कर दिया। अब सरफेस को थोड़ा सा क्लीन करेंगे और उससे पहले ये है एक डोनर बोर्ड जिससे हम आईसी को कलेक्ट कर लेंगे। तो ये आईसी जो है इसको हम इधर रख देते हैं और इस बोर्ड से आईसी को कलेक्ट कर लेते हैं, ठीक है। उसके बाद सरफेस को क्लीन करके फिर इसको फिक्स करते हैं। ये है हमारा डोनर बोर्ड का आईसी, ये है 61 का एस वन से मैं कलेक्ट कर रहा हूँ आईसी को। दोनों ही गीगाबाइट का motherboard है। ये रिमूव हो गया, तो ये जाएगा नीचे वाला बोर्ड पे, पेशेंट पे। तो ये पेशेंट पे जाएगा और ये है डोनर, इसको हटा देता हूँ। तो इसको थोड़ा सा अलाइनमेंट करना है, सरफेस को क्लीन करना है, फिर फिक्स करना है, ठीक है। तो पॉज कर लेता हूँ, मैं टाइम वेस्ट हो जाएगा, ठीक है, नहीं तो। तो मैंने ये जो आईसी है ये अलाइनमेंट कर लिया है। अब हल्का सा एसएमडी चलाऊंगा और इसको फिक्स करने की कोशिश करूंगा। मैं इधर माइक्रो पे देख के काम कर रहा हूँ, ठीक है। तो आपको जितना दिखे आप दिखो कैमरे में।
तो ये प्रॉपर फिक्स नहीं हुआ है, इसको शोल्डरिंग आयरन से शोल्डरिंग करना है, पर मैं नहीं करूँगा अभी, मैं इसको प्रॉपरली फिक्स कर देता हूँ, ठीक है। जिसका नया हाथ है वो ऐसे मत किया करो एसएमडी से काम, आप शोल्डरिंग स्टेशन यूज़ करो। एसएमडी से मतलब सेट करने के बाद आप शोल्डरिंग स्टेशन यूज़ करके अच्छे से फिक्स कर दो। और मैग्नीफाइंग ग्लास है और माइक्रो है तो बहुत अच्छा, आप देख लो कोई भी पिन से एक पिन से एक पिन कनेक्टेड है कि नहीं, अगर टच है तो उसको फिक्स करो, ठीक करो। ये देखो, ये ये देखो, ये फुल्ली क्लीन करके दिखाता हूँ, ठीक है। ये है हमारा ओल्ड आईसी जिसमें साउंड नहीं आ रहा था। अभी हमें देखना है कि ये इस आईसी से साउंड आउटपुट होता है कि नहीं। ये देखो, ओ तेरी, एक पिन टच हो गया है। यहाँ पर देख सकते हो ये वाला पिन मुझे दिख रहा है माइक्रो पे, ये वाला पिन पे कुछ आ, नहीं नहीं नहीं, इसमें कुछ शोल्डर नहीं था, कुछ और था। चलो ठीक है, ये देख सकते हो आप क्लियर, इसका जो पिन्स है प्रॉपरली लगा है और बिल्कुल फिक्स है, ठीक है।
तो अच्छे से अलाइनमेंट कर लो। अभी देख के लगेगा नहीं कि यहाँ पर आईसी चेंज हुआ है, लगेगा कि कंपनी का ऐसा ही नहीं है। ऐसा ही काम करना है जब भी आप करो, क्योंकि जितना आप सफ़ाई करके काम करोगे, क्लीन काम करोगे, तो उतना ही सबके लिए अच्छा है, आपके लिए भी और कस्टमर के लिए भी। मतलब कस्टमर ये बोर्ड देखेगा तो पता नहीं चलेगा कि इसका आईसी चेंज हुआ है, पर क्योंकि नया नहीं लगाया इसलिए जैसा था वैसा ही एक डाल दिया। तो चलो इसका मैं सेटअप बना लेता हूँ फिर से और देखते सॉल्व होता है कि नहीं। अगर नहीं होता है तो अलग कुछ करेंगे फिर भी, ठीक है। तो थोड़ा सा पॉज कर देता हूँ। तो विंडोज़ मैंने सारा फिक्स करके बोर्ड ऑन किया, बोर्ड अभी विंडोज़ ऑन हो रहा है। एक सेकेंड साथ में रह जाओ थोड़ा सा। तो ये हो गया विंडोज़ रेडी। ये देखो साउंड का जो सिंबल है ये क्रॉस है, तो हम इसको, तो इस बोर्ड में ऐसा क्रॉस रहेगा क्योंकि जब तक आप प्लग इन नहीं करोगे इस बोर्ड में तो ये क्रॉस हटेगा नहीं। तो ये आया है अभी, और इसका फ्रंट स्पीकर ऐसे ही रहेगा, आउट रहेगा, ओके, फिर यहाँ पर ओके। अभी मैं थोड़ा सा चेक करूँगा कि साउंड आ रहा है कि नहीं। एक सेकेंड, हाँ हो गया, हो गया। अभी एक चीज़ दिखाता हूँ, कैसे दिखाऊँ भाई, सॉल्व हो गया। ये देखो ऐसे रखता हूँ और ये है हेडफोन। तो ये साउंड आएगा कि नहीं पता नहीं, पर मैं यहाँ पर डाल रहा हूँ, एक पीछे एक आगे। ये देखो फुल साउंड में अभी स्पीकर में ये आ रहा है साउंड। एक सेकंड, इसका स्पीकर कहाँ है? यहाँ पर। ये देखो साउंड। अच्छा मुझे नहीं पता है वीडियो में साउंड रिकॉर्ड हो रहा है कि नहीं, पर साउंड बज रहा है, ठीक है। तो हमारा जो साउंड का प्रॉब्लम है दोनों कान पे बज रहा है कि नहीं, मैं देख लेता हूँ। हाँ दोनों कान पे ही ये बज रहा है। तो ये जो साउंड का प्रॉब्लम है सॉल्व हो चुका है। तो ये केस में आईसी का ही फॉल्ट था, पर देखो इससे आप क्या सीख पाए हो कि हर बार साउंड हो नहीं रहा है, इसका मतलब ये नहीं कि साउंड आईसी ही खराब मतलब हीट होना चाहिए। साउंड आईसी खराब है मतलब हीट होना चाहिए, ऐसा नहीं। तो इस केस में हमारा आईसी हीट नहीं हो रहा था और स्लॉट हमने क्लीन किया, उसके बाद भी साउंड आ नहीं रहा था, क्योंकि कभी कभार होता है इस, ये जो सॉकेट है इस सॉकेट से प्रॉब्लम जनरेट होता है। ज़्यादातर सॉकेट से प्रॉब्लम आता है ये रास्ट या फिर सल्फर पड़ने के वजह से, और लोग थोड़ा सा इसमें ध्यान ही नहीं देता है क्योंकि इसके अंदर थिनर दे के क्लीन करना होता है, जैक को बार बार ओपन एंड क्लोज करना होता है बार बार। तो ये करने के बाद ये सॉल्व हो जाता है। तो ज़्यादातर लोग इसमें ध्यान नहीं देता है, डायरेक्टली आईसी चेंज कर देता है और फिर भी नहीं होता है और टेलीग्राम कर देते हो कि क्या करूँ क्या करूँ। तो अभी मैंने प्रॉपरली दिखाया है स्टेप बाय स्टेप क्या करना है। अभी बचा है इसका लैन, तो लैन केस में भी मैं इसका आईसी ही चेंज करने वाला हूँ, पर वो उसमें वीडियो में नहीं रखूँगा। ऑलरेडी 23 मिनट हो चुका है, तो ये जो हमारा आज का केस स्टडी है साउंड का, ये फुल्ली सक्सेसफुली हो चुका है। और एक बार मैं रिमाइंड देना चाहता हूँ, अगर यहाँ पर क्रॉस चिन्ह ऐसे दिखे और जैक इंसर्ट करने के बाद भी क्रॉस हट नहीं रहा है और आपने motherboard में ऑलरेडी साउंड का ड्राइवर दे के रखा हो, तब जाके आपको कुछ नहीं करना है, डायरेक्टली आईसी चेंज करो। पर ये जो अभी मेरे पास केस था, जैक इंसर्ट करने के बाद यहाँ पर स्पीकर का सिंबल मतलब एक्टिव हो रहा था, फिर भी साउंड नहीं आ रहा था। इस केस में कभी कभार आईसी चेंज करने से आपका काम नहीं बनेगा। तो ये स्लॉ ये जो सॉकेट है, ये सॉकेट को आपको क्लीन करना होता है बेसिकली। तो सॉकेट क्लीन करने के बाद अगर ना हो और आप टेक्नीशियन हो तो आईसी को एक बार चेंज करें, और जो टेक्नीशियन नहीं हो तो उनको तो बोर्ड भेजना पड़ेगा किसी ना किसी के पास। तो चलो वीडियो बस इतना ही रखते हैं, twenty four minute forty six second. मिलते हैं किसी नेक्स्ट केस स्टडी पे। लव you all, जय हिंद।